जैहिन सात्यों स्वागत है आपका Self Study Classes विस्वमिजेन यूटूब चैनल में दोस्तो आज हम फिर से लेकर क्या हैं भनी टर्कों के माध्यम से मद्ध प्रदेश का सामान नग्यान चुटकियों में याद करवाएंगे ठीक है तो आपको वीडियो को लाइक करना है और चैनल क सब्सक्राइब कर लेना ठीक है स्टार्ट करेंगे दोस्तो आज का यह वीडियो तो सात्यों अगर आप MP जेल प्रहरी परिक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सबसे बेस्ट एप है परिक्षा एप जिहां दोस्तों जहां पर आपको संपूर्ण माटेरियल उपल रब्द होने वाली हैं ठीक है तो आप प्ले स्टोर से परिक्षा एप डाउनलोड कर सकते हैं नीचे डिस्क्रिप्शन में परिक्षा एप की लिंक दी है तो वहां से भी आप परिक्षा एप डाउनलोड कर सकते हैं दोस्तों आपको बहां पर बहुत अच्छी एच्छी ट गोल्ड पेपर से संग्रीत हैं और दोस्तों एक्जाम पैटर्न पर आधारित हैं ठीक है पूरा टॉफिक वाइज आपको यहां पर सिलेबस उपलब्द होगा आपको टेस्सीरिज खरीदना है ठीक है टेस्सीरिज खरीदने के लिए आपको 100% पैसे नहीं देने होंगे अगर एक कोड आप यूज करते हैं तो 40% का डिसकाउंट मिल जाएगा यानि कि अगर कोई टेस्सीरिज 100 रुपे की है तो 40% का डिसकाउंट यानि कि आपको 60 रुपे में मिलेगी ठीक है जब आप सब्सक्राइब करते हो और बेल आइकन दवाते हो तो इसमें आल पर क्लिक किया क करो ताकि और वीडियो की इंफॉर्मेशन आप तक पहुंचेगी ठीक है तो इस्टार करते हैं दोस्तों यह है आपका मद्द प्रदेश और मद्द प्रदेश का सामान निग्यान आजम पड़ने बाले है ठीक है और सामान निग्यान में सबसे पहले आपको बताना है कुमा कुमार मतलब कुमारे लोग होते हैं वो सबसे ज्यादा क्या सुनते हैं क्या सुनते हैं आपने देखा होगा कान में वह साब फसा लिया और सुनते रहते हैं क्या संगीत संगीत सुनते हैं कौन कुमार लोग तो कुमार गंदर प्रुसकार होगा वो किस्ते सम्मंदित होगा उत्तर आपको ही बताना है उत्तर हो जाएगा संगीश से सम्मंदित यानि कि ए नम्मर आपका बिल्कुश सही हो जाएगा ठीक है अब अंगला कोस्चन आपको बताना है दोस्तो पाताल कोट घाटी मद्रदेश के किस जिले में इस्ते थे पाताल कोट घाटी जी हां दोस्तो चार बिकल्ब हैं, दो सेकंड में आपको उत्तर बताना होता है, और मैं आपको हिंट देता हूँ दोस्तों, कि हम बोलते न, कि वो तो कहां चला गया, पाताल लोक चला गया, अगर आपको छेद दिया जाए, अगर आपको छेद दिया जाए दिबाल में, तो आप कहां चले ज होगी Yuk шंध बाड़ा ना क्यूंकि आपको चेट दिया जाता है तो चिंद-बाड़ा आपका बिल्कुस सही है च्रिफाल की दश्टी से सबसे बड़ा जला यही है मद्य प्रदेस का देखलो इसको जरा छिंद-बाड़ा को यह है आपका दोस्तों में अप ब्यारन कहां जते थे दो सेकंड आपको दिये जाते हैं दोस्तों आपने वो फिल में देख ली होगी केसरी केसरी में जो सरदार रहते हैं उनकी जो तलवार की धार रहती है हमेशा धार बना की रखते हैं वो कौन सरदार तो सरदार पुर बनने जी अब ब्यारन कहां पर होग कहां पर होगा मैंने हिंट आपको दे दी है उत्तर आपको इबताना है और उत्तर आपका सई हो जाएगा विकल्प नम्मर डी यानि की धार ठीक है धार आपका बिल्कुछ सई आंसर हो जाएगा अब दोस्तों मैं आपने देखू यह है आपका धार और यहां पर कौन सा है पर बताना है ओम कारे सुर की बात हो रही है एक कहां पर रस्ते थे अब दोस्तों एक चीज बताना कि ओम जो रहता है ओम को कभी खंडित किया जा सकता क्या जल्दी बताएं किया जा सकता है ओम को खंडित नहीं ना तो जब ओम को खंडित नहीं किया जा सकता तो ओम कारे को सही हो जाएगा ठीक है तो दोस्तों एह है आपका मैं अपमें देखो खंडबा यहां पर आपका ओमकारे जो है मंदर है ठीक है तो यह चीज आपको याद रखनी है अगला है दोस्तों मद्दप्रेश की किस जन जाती में घोटुल पिर्था पाई जाती है घोटुल पिर्था अब दो सेकंड में आपको उत्तर बताना मैं थोड़ी सी हिंट आपको दे रहा हूं दोस्तों अगर आप के बालों को गोट दिया जाए तो फिर आपको क्या कहेंगे लोग क्या कहेंगे क्या कहेंगे मिल गया ना आपको उत्तर क्या कहेंगे मुडिया अरे ये तो मुडिया हो गया अगर आपके बालों को गोट दिया जाए तो आपको लोग मुडिया कहेंगे तो गोटुल केंगे अंगला कोश्चन है मत्रेप्रदेश की किस इस्थान में जैन धर्माव लंबियों का तीर्थ बावन गजा इस्तित है अब दोस्तों चार विकल्प हैं दो सेकंड भी हमारे पास हैं अब बावन गजा की बात हो रही मतलब बहुत बड़ा हो जाएगा बावन गजा मतल आपका वडवानी यानि की वी नमबर आपका बिलकुत सही हो जाएगा ठीक है और यह है दोस्तों आपका बड़वानी मैप में देखो यहां खरगोन अलिराजपूर धार और यह आपका नीचे बड़वानी ठीक है यहां पर बावन गजा है ठीक है अंगला बताना है दोस् आपको नहीं लग रहा काठी से कोठी काठी से नहीं लग रहा आपको कोठी और कोठी में क्या भरा जाता है क्या भर लेते हो ओले सर मेरी तो माल से कोठी भरी है बोलते ना तो जो काठी नाट होगा वो किस छेत्र का होगा अब आपको युत्तर बताना है तो आपने विल्कुछ सही बताया है मालवा का क्योंकि माल से क्या भरी है कोछी भरी है तो काठी जो नाट है वो मालवा का है और ये देखो दोस्तों मैप में ये अलग-अलग छेत्र बटे हैं बगेल खंड का पठार बुदेल खंड का ये जो छेत्र आता है यहां से लेकर इतना वाला छेत्र ये मालवा कहलाता है मालवा उज्जैन इंदोर ये सबी मालवा के अंतरगत आते हैं तो मालवा में मालवा छेत्र का नाट है कोठी ये याद रखना है अब दोस्तों आपको बताना मद्द प्रदेश में इस तित खजराहों आपको पता है खजराहों बहुत ही प्रसिद्ध मंदर है लक्षमन मंदर है पार्षनात मंदर है कंदरिया महादेव का मंदर है ठीक है अब खजराहों की मंदरों का नर्मार किस बंस के सासक ने करवाया होगा अब खजराहों से आपको ऐसा नहीं लग रहा कि खजर रहो, है ना, अगर दोस्तो आप लगातर अपने बालों को खुज़राओ करते रहोगे, तो आपकी क्या निकलाएगी, चांद निकलाएगी, क्योंकि बाल बचेंगी नई, तो चांद निकलाएगी, तो खुज़राओ की मंदिर का निर्मान कौन करवाएगा, मैंने हिंट दे आपको और आपको उत्तर बताया है आपने चंदेल सासकों ने यानि बी नम्मर आपका बिल्कुत सही हो जाएगा ठीक है अंगला कोस्चन देखते हैं दोस्तों और यह है छतरपूर यहाँ पर है आपके खजुराहो के मंदिर ठीक है खजुराहो अगर पूछा जाए किस जले में इस देखते तो आपको बता देना है छतरपूर में ठीक है अंगला दोस्तों मद्यप्रदेश के किस स्थान पर सोया बीन के तेल का उत्पादन होता है सोया बीन के तेल का अब दोस्तों आपको तो पता है कि सोया बीन का उत्पादन बहुत होता है मद्यप्रदेश में इसलिए इसे सोया state कहा जाता है और एक चीज और बतादू, कि सोया भीन में सबसे ज़्यादा प्रोटीन पाय जाता है, ठीक है, और मद्धेप्रदेश के किस इस्थान पर सोया भीन के तेल का उत्रपादन होता है, तो किस छेत्र पर होता है अब जहाँ तेल का उत्पादन होगा दोस्तों तो वो तो क्या कहलाएगी वो तो मंदी हो जाएगी ना ये तो मंदी है तेल की मंदी है तो सोयवीन का उत्पादन कहा होगा मंदी दीप में अब ये तो तेल की मंदी है भाई सोयवीन का तेल का अब दोस्तो जो, कभी कभी पुछ लिया जाता है, इस मंदी दीप देखो कहां पर है, यह तो मंदी दीप रायसेयन में हैं और मंदी दीप में स्वयवीन के तेल का उत्पादन किया जाता है, यहांसे इसे बहुत सारी चीजें आपको आद हो जाईगी, मन्द्य प्रदेश मे S वाग स्टेडियम कहां परिस्ते थे यह आप से पूचा जाता है तो आपको 2 सेकंड दिये जाते हैं दोस्तों और आप बताना S कौन करेगा S कौन करेगा जो भेकारी होगा या राजा होगा, पाल होगा कौन होगा, जो भू का पाल होगा जो भू का पाल होगा, वो क्या करेगा S करेगा, क्या करेगा S, यानि कि S वाग स्टेडियम कहां पर होगा, भोपाल में यानि कि बानम्मर आपका बिल्कुत सही हो जाएगा, ठीक है अब दोस्तों मजा आ रहा हो, तो यह है आपका भोपाल मैप में, ठीक है गिली कि गुफाएं कहां है, दो सेकेंड आपको दिये जाते हैं, और आपको मैं हिंत दे रहा हूँ दोस्तों, कि सूर का उदय, हम बोलते ना, सूर का उदय किस दिसा से होता है, उत्तर में दिसा जरूर आईगा, उदय की बात आ रही है, तो दिसा, यानी बिदीसा, डिसा है है किस दिशा है सूर का अद Integration अभर इस प्रकार से अब दोस्तो रहा है तो यह आपका व्हूप अब आपको बताना है तो किस्ने बनवाया था किस ने बनवाया था चार वेकलप है और दो सेकेंड आपके पास है तो जल्डी बताना है एक बात बताएं दोस्तों कि जब असोक ने कलेंग बिजय प्राप्त की और इसके हिरदय में जब सच्चाई जागी आख में चेतना जागी तो इसने क्या कर लिया था बोध धर्म अपना लिया था और तब से क्या बोलने लगा था क्या बोलने लगा था सांची बोलने लगा था कौन असोक तो सांची का इस्तूप कौन बनवाएगा असोक क्या करता था सांची बोलने लगा था ठीक है तो यह जूंट नहीं बोलता था सांची बोलता था ठीक है तो यह असोक ने बनवाया था दोस्तों और यह सा गया है तो उज्जेन जिसे महाकाल की नंगरी कहा जाता है है ना कुम्ब का मेला भी यहीं लगता है ठीक है तो इसे कहा जाता तो दोस्तों क्या अबंतिका क्या कहा जाता था अबंतिका आपको याद रखना है मैप में देख लो यहाँ पर यह है दोस्तों उज्जेन है ना उ गुजरी महल किसने बन वाया था तो जल्दी से बताएं अब एक चीज बताना दोस्तो कि हमारे जो परिवार में रहते हैं बहुत जो हमारे दादा परदा वो गुजर गए लेकिन आज भी हम उने मान देते हैं देते की नहीं सराद करने जाते हैं मान देते हैं की नहीं देते हैं सबी लोग देते हैं तो गुजरी महल कहां पर किसने बनवाया होगा मान से ने की चंडेलों ने मान से ने ना क्योंकि जो गुजर गए हैं हमारे बुडे-बुडे उनको हम मान आज भी देते हैं, तो गुजरी महल कोन बनवाएगा, मान सें, یعنی की B. नम्मर आपका सई होगा, अब दोस्तों प्रस्ण कड़ा होता है कि गुजरी महल कहां इसते थे, तो गुजरी महल इसते थे, दोस्तों आपका Wheelier में, ठीक है, गु उत्तर बताना है मैं हिंट दे रहा हूँ आपको कपास अनुसंदान के अंदर कहां इसते थे तो कपास आपने देखी होगी जैसा एक खरगोस देख रहा है ऐसे रहती बिलकुल कपास तो कपास अनुसंदान के अंदर कहां होगी जैसा खरगोस रहता है मतलब खरगोन खरगोन क्यानी कि V-nummer आपका विल्कु सही होगा कपास अनुसंधान के अंदर है दोस्तो खरगोन में क्योंकि कपास कैसी रहती है जैसी खरगोस रहती है अब खरगोस से आपको नहीं लग रहा कि खरगोन है ना खरगोस से खरगोन तीक है इस प्रिकार सी याद रखेंगे और दोखो एह है दोस्तो कहर गौन यहाँ पर आपका कपास अनुसन धान के अंदर है अंगला दोस्तों आपको बताना मूर्तिकला का प्रसिद्धिस्थान फढ़के स्टूडियो कहां इसते थे फढ़के बताना अब कभी-कभी ऐसा नहीं बोल देते दोस्तों क्या वो देते हैं कि अगर कोई जाना फढ़कता है गाउवाम देओ या जाना फढ़क रहा है धार में फैंक दो फढ़के स्टूडियों जो स्टूडियो होगा वो कहां होगा धार में यानि कि V-number आपका बिल्कुछ सही हो जागा ठीक है भी-number और ये है दोस्तों आपका धार यहां पर फढ़के स्टूडियों है ठीक है अंगला question है होलियो डोरास का प्रसिद्धिस्थान कहां इस् तो होगा कहाँ, कहाँ होगा, आपने बिल्कु सही पहचाना विदीसा में, है न, होलियो डोरस विदेसी था, और हमें भी पढ़ने में लग रहा उसका नाम कि यह तो विदेसी है, तो यह विदीसा में इसका इस्तंब है, ठीक है, अंगला क्वेशन आपको बताना है दोस्तो किया कोई किसी की राय लेता है, कि कौन सा इत्र डालना है, आप तो नया नया इत्र लेके आते हो, यह ले आए, बो ले आए, है न, तो इत्र डालते हो, लेकिन किसी की राय नहीं लेते, है न, तो बी नमबर, यानि कि इत्रदार जो महल है, वो कहाँ पर होगा, राय सेन में थिक है तो B- bidding नम्मर आपका बिलकुँ सही होगा थिक है और राइसेन कहां है दोस्तों एह है आपका राइसेन मद्द परेस में यह राइसेन है थिक है अब अगला question आपको बताना दोस्तों बाग की गुफाएं कहां हिस्ते थे चार व कल पें दो सिकेंड भी आपके पास हिस लग जाएगी खून की धार लग जाएगी तो बाग की गुफाएं कहां पर होंगी कहां पर होंगी तो आपने बिल्कु सही पहचाना है दोस्तों धार में क्योंकि बाग के दांद बहुत नुकीले होते हैं अगर लग जाए तो खून की धार लग जाएगी तो बाग की गुफ पेपर मिल कहां इसते थे दोस्तों अब सेक्यूटी पेपर मिल बताना है दो सेकंड आपको दिये जाते हैं अब आपको ऐसा नहीं लग रहा दोस्तों आपने सिक्यूटी देऊगा यार सिक्यूटी लगी है सिक्यूटी लगी है मतलब सिक्यूटी संग में रहती है कि दूर ल है तो होसंगाबाद हो संग में रहती है तो होसंगाबाद में security पेपर मिल ठीक है अब दोस्तों आपको याद हुए हो कि पक्का है ना जब आ परिक्षा में वेटोगे आपको बिल्कुल पड़ने की ज़ूरत नहीं आपने बीडियो पूरा देख लिया है आप कभी नहीं बूल सकते और होसंगाबाद यह है दोस्तो आपका यहाँ पर है ना होसंगाबाद है जहां पर आपका security paper मिल है अब एक प्रस्ण आपको दिया जाता है दोस्तो challenge प्रस्ण जिसका उत्तर आपको कमेंट में लिखना है रक्षा गारी कार खाना कहां पर इस्ते थे चार बिकल्प है चेलेंज प्रस्न है आपको उत्तर जरूर बताना है जितने भी साथियों ने देखा है उनको कमेंट में उत्तर लिखना जरूरी है तब तो हम समझें कि आप भी challenge सुईकार करते हो ठीक है मेरा challenge है और आप उत्तर जरूरू बताएंगे comment में ठीक है इस प्रशने का और वीडियो बताएंगे कैसा लगा आपको याद हुआ की नहीं हुआ इसी प्रकार के और भी वीडियो आपको चाहिए की नहीं चाहिए है यह सबसे जरूना है 9098609291 फेस्बुक से जरूना है समिच जैन सर्च करना है और वीडियो को लाइक करके अपने मित्रों तक से यह जरूर करना है दोस्तों वीडियो कैसा लगा जरूर बताएं और प्रोस्थाहन जरूर दें इसर बहुत अच्छा लगा है ना और याद भी से यह जरूएं बहुत अच्ना है